हेलो एवरीवन, पिछले वीडियो में हमने इंट्रो वाला पार्ट कवर किया था। आज हम उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देखने वाले हैं। मैंने इसे कुछ टाइप्स में बांट रखा है, जो N C E R T eight point one exercise है। तो हम शुरू करते हैं पहला टाइप। हमें क्या गिवन है कि sine A equal to three upon four. Calculate क्या करना है कि ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को फाइंड करना है। तो सबसे पहले हमने सीखा था कि साइन ए जो है हमारा थीटा की जगह हमें इस बार क्या दिया हुआ है, ए दिया गया है। तो सबसे पहले हमें राइट एंगल ट्रायंगल को क्या करना पड़ेगा, ड्रॉ करना पड़ेगा। तो हम एक ड्रॉ करते हैं। ए बी सी हमने क्या किया, एक एंगल ड्रॉ कर लिया, राइट एंगल है, बी पे राइट एंगल है। और हमें क्या किया है कि एंगल ए एक्यूट एंगल है यहाँ पे जो गिवन है, थीटा की जगह हमें क्या दिया है, एंगल ए दिया है जो थीटा है। तो हमने सीखा था कि इसके ठीक सामने वाला जो होता है वो क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है, हाइपोटेनियस फिक्स होता है, और जो बची हुई साइड हो गई वो क्या हो गया, हमारा बेस हो गया। तो यहाँ से क्या है, साइन ए की वैल्यू थ्री बाई फोर है। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं अपना। साइन ए की वैल्यू गिवन है हमें three by four. Sine A का क्या होता है फार्मूला, साइन थीटा हमने पढ़ा था पी बाई एच। तो हम यहाँ क्या करेंगे, एच की वैल्यू हमें यहाँ से मिल गई फोर और पी की वैल्यू हमें यहाँ से मिल गई थ्री। तो सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकालने के लिए हमें क्या करना होगा कि सारे साइड्स के वैल्यू को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले फाइंड करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे क्या यूज करने वाले हैं, by Pythagoras theorem. By Pythagoras theorem से हमें क्या पता है कि एच स्क्वायर जो होता है किसके इक्वल होता है, बेस के स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर। एच की वैल्यू हमें गिवन है तो हम यहाँ पे एच की वैल्यू पुट करेंगे, फोर का स्क्वायर। बी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है, पी की भी वैल्यू हमें गिवन है थ्री का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, बी का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर नाइन। अब इस, इस वाले बी, बी की स्क्वायर, बी का वैल्यू निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, नाइन को इधर लेके आना पड़ेगा। Sixteen minus nine equal to क्या आ जाएगा, बी स्क्वायर। यहाँ से हमें बी की वैल्यू निकालनी है तो क्या करना पड़ेगा, रूट अंडर इसको माइनस करेंगे तो सेवन आ जाएगा, प्लस माइनस सेवन। इसलिए बी की वैल्यू दो आई है हमें, एक प्लस में एक माइनस में। जब भी रूट लगाते हैं प्लस माइनस दोनों लिखते हैं। तो एक तो आ गया प्लस सेवन और एक बी की वैल्यू आ गया माइनस सेवन। तो माइनस सेवन वाला को हम नहीं लेते हैं क्योंकि हमारा जो साइड होता है वो कभी भी निगेटिव नहीं होता, इसलिए हम इसे क्या करते हैं, नहीं लेते हैं। तो हमारा बी की वैल्यू जो आई है प्लस सेवन ही आएगी। बेस की वैल्यू हमें पता चल गया, यहाँ से कितनी आई है, रूट सेवन। नाउ यहाँ से क्या करेंगे, सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को क्या करेंगे, फाइंड करेंगे। सबसे पहले हमारा साइन थीटा, थीटा की जगह ए लिखेंगे हम, पी बाई एच होता है, पी की वैल्यू हमें थ्री गिवन है, एच की वैल्यू फोर गिवन है। कॉस थीटा, कॉस ए क्या होता है हमारा, बी बाई एच होता है, हमें पता है। पीछे अगर नहीं पता हो तो आप सबसे पहले इस वीडियो का इंट्रो वाला पार्ट आप देख लें, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगी सारी बातें। बी हमारा रूट सेवन है, रूट सेवन बाई एच की वैल्यू फोर। टेन ए का वैल्यू हम यहाँ से निकालेंगे, टेन क्या है, बी बाई पी होता है, पी बाई क्या होता है हमारा टेन, पी बाई बी होता है। तो यहाँ से हमारा पी का वैल्यू क्या है, थ्री है और बी का वैल्यू रूट सेवन है। उसके बाद हमने देखा था कि साइन का अपोजिट क्या होता है, कोसेक होता है। कोसेक ए जो है हमारा क्या होगा, इसका अपोजिट हो जाएगा, फोर बाई थ्री आ जाएगा यहाँ से। कॉस सेक जो होता है हमारा, कॉस का क्या होता है, अपोजिट है, तो यहाँ से आप देख सकते हो क्या आ जाएगा, फोर अपॉन रूट सेवन। उसी प्रकार टेन, सॉरी क्या कॉट, कॉट ए क्या आएगा, यहाँ से आपको मिलेगा रूट सेवन अपॉन थ्री।
तो हमने सारा यहाँ पे देखा कि सारे अगर आपको गिवन हो, एक रेशियो अगर आपको गिवन दिया रहे तो हम सबसे पहले तीनों साइड फाइंड करेंगे, फिर देन हम सारे रेशियो को अच्छे तरीके से लिखेंगे। अब हम देखते हैं अगला टाइप टू। टाइप टू जो हमने क्वेश्चन लिया है, ये लिया है कि if angle B and angle Q are acute angles such that sine B equal to sine Q, then हमें क्या प्रूफ करना है कि एंगल बी और एंगल क्यू क्या होता है, इक्वल होता है। तो सबसे पहले हमें दो राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ करने पड़ेंगे। सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं हम इसका। हम सबसे पहले दो राइट एंगल ट्रायंगल बना लेते हैं, फिर देखते हैं इसको कैसे फाइंड करने वाले हैं। हमें एंगल बी और एंगल क्यू क्या दिया हुआ है, एक्यूट है, तो हम यहाँ पे एंगल बी को एक्यूट मानते हैं यहाँ से, और एंगल क्यू को यहाँ से एक्यूट मान लेते हैं। बाकी आप लिख सकते हो ए सी यहाँ से लिख लो, यहाँ से पी आर लिख लो। ठीक है, मैंने आपको बताया था इसके ठीक सामने वाला होता है परपेंडिकुलर, या हाइपोटेनियस फिक्स है, और जो बच गया हुआ हमारा क्या है, बेस है। यहाँ भी उसी प्रकार से। तो हमें गिवन क्या दे रखा है, सबसे पहले तो हम गिवन लिखेंगे कि हमें गिवन क्या है। गिवन हमें है दिया हुआ sine B equal to sine Q. Proof क्या करना है, टू प्रूफ एंगल बी जो होगा एंगल क्यू के इक्वल होगा। तो इस क्वेश्चन को करने से पहले सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें अप्रोच कैसे लगाने वाले हैं, कैसे करेंगे। तो हम गिवन से स्टार्ट, हमेशा गिवन से ही स्टार्ट करने वाले हैं। तो आप देखें कि गिवन में क्या है, इसलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, गिवन, गिवन को लिख लेंगे अच्छी तरीके से। एंगल बी और एंगल क्यू, एंगल बी और एंगल क्यू को इक्वल करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि आप लोग जानते होंगे कि अगर दो ट्रायंगल को अगर कन्ग्रुएंट कर दिया जाए तो आप उसके एंगल्स को भी इक्वल लिख सकते हैं। सेम है वह उसी तरीके से इसमें मैं हम लोग यूज करने वाले हैं कि कैसे इसको कन्ग्रुएंट किया जाए। तो हम प्रूफ में लिखेंगे जो हमने ड्रॉ किया है उन, उनके बारे में पहले लिख लेते हैं कि कंसीडर हमने किया है, कंसीडर टू राइट एंगल हमने बनाए हैं, तो लिख लेंगे इसको angle triangle, triangles A C B and P Q R. हमें गिवन क्या है वहीं से स्टार्ट करते हैं हमेशा, जो गिवन है वहीं से हम देखेंगे कैसे करेंगे इसको। पहले सबसे पहले लिख लेते हैं। आपको हमने बताया था कि यहाँ से साइन बी हम आसानी से क्या कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। साइन बी क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। यहाँ से अगर साइन बी देखो तो परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा, इसकी value A C upon A B, and sine Q क्या हो जाएगा, ये भी हो जाएगा पी बाई एच। यहाँ से हम इसकी वैल्यू लिखेंगे P R upon P Q. But हमें क्या गिवन है कि साइन बी जो है वो इक्वल है साइन क्यू के, तो हम यहाँ से इक्वल लिख देते हैं इसके A C upon A B equal to P R upon P Q. अब देखो यहाँ से कि क्या दिया हुआ है। सबसे पहले देखते हैं कि A C upon A B लिखा हुआ है। अगर A C equal to P R अगर हो जाए तो हमारा एक साइड हो जाएगा। उसी प्रकार से अगर A B equal to P Q हो जाए तो भी हो जाएगा। तो हम क्या करने वाले हैं, यहाँ से हम इसको चेंज करते हैं। क्या लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं A C upon P R, A B upon P Q, और इसको के लेट कर लेते हैं। अब ये कर किया, इससे क्या आपको मिला है कि इस ये वाला जो पार्ट है ए सी जो है ये पी आर के इक्वल आ चुका है। इसी प्रकार ए बी जो है हमारा वो पी क्यू के इक्वल आ चुका है। अगर हमें बी सी का भी रेशियो और आर क्यू का रेशियो भी अगर मिल जाए और दोनों का रेशियो हमें किसके इक्वल, के के इक्वल मिल जाए, तो ये हमारा दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएगा, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा।
अगर कंग्रुएंट हो जाएगा तो हम देन लिख सकते हैं angle B equal to angle Q. तो सबसे पहले हमें इस, इस ट्रायंगल में मैं देखता हूँ कि बी सी निकालने के लिए हमें क्या होगा, ए सी की वैल्यू चाहिए और ए बी की वैल्यू चाहिए। तो मैं यहाँ से क्या करूँगा, उसकी वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं फाइंड करता हूँ ए सी क्या होगा। ए सी अगर आप देखते हो तो इसको हटाओ, यहाँ से देखो के पी आर लिख सकता हूँ मैं, K P R and A B की भी वैल्यू चाहिए। अगर यहाँ से ए बी की वैल्यू मैं निकालूँ तो क्या हो जाएगा, के पी क्यू। ए बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, के पी क्यू। ये हमारा, इसको सेकेंड इक्वेशन मान लो और फर्स्ट इक्वेशन आप इसको मान लो। अब हम देखते हैं, यहाँ से आप देख सकते हो दो ट्रायंगल है हमारे पास। तो इन ट्रायंगल ए सी बी में बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम, यहाँ से क्या हो जाएगा आपको, बी सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, बी सी जो होगा आपको यहाँ से रूट अंडर ए बी का स्क्वायर माइनस ए सी का स्क्वायर। और हमने ए बी और ए सी दोनों की वैल्यू हमने फाइंड की थी, सेकेंड इक्वेशन जो हमने बनाई थी, ये हमारा रहा सेकेंड। यहाँ से हम क्या करेंगे, ए सी और ए बी की वैल्यू यहाँ पे क्या करेंगे, लिख देंगे। तो ए बी की वैल्यू जो है हमारे यहाँ से क्या आएगी, ए बी की वैल्यू है के पी क्यू का क्या करने वाले हैं, स्क्वायर माइनस के पी आर का स्क्वायर। यहाँ से आप करोगे कैलकुलेट, के स्क्वायर पी क्यू का square minus K square P R का स्क्वायर रूट अंडर। यहाँ से आप क्या करने वाले हो, के स्क्वायर कॉमन ले लो, क्या बचेंगे, पी क्यू का स्क्वायर माइनस पी आर का स्क्वायर। देन इसको आगे करोगे, के स्क्वायर रूट से बाहर आएगा तो क्या होगा, के हो जाएगा रूट अंडर पी क्यू का स्क्वायर माइनस पी आर का स्क्वायर। तो हमें यहाँ से बी सी की वैल्यू क्या हो गई, फाइंड हो गया। सेम नाउ इन ट्रायंगल जो हमने दूसरा ट्रायंगल बनाए थे पी क्यू आर, यहाँ से आप देख सकते हो पी पी क्यू आर, इसको हम क्या करते हैं लिखते हैं, सेम ऐसे ही करेंगे। यहाँ से भी हम आर क्यू का वैल्यू क्या करेंगे फाइंड करेंगे। तो in triangle P Q R same है, यहाँ से भी पाइथागोरस लगाने वाले हैं बाय पाइथागोरस थ्योरम। क्या होगा, R Q root under P Q का स्क्वायर माइनस पी आर का स्क्वायर। अब रेशियो देखते हैं, हमें दोनों वैल्यू मिल चुके हैं, बी सी का भी वैल्यू और आर क्यू का भी वैल्यू। तो हमें यहाँ से क्या करने हैं, B C upon R Q करेंगे, क्या आ जाएगा के बी सी की वैल्यू मैं लिख रहा हूँ के पी क्यू का स्क्वायर माइनस पी आर का स्क्वायर अपॉन आर क्यू का वैल्यू क्या आया है, पी क्यू का स्क्वायर माइनस पी आर का स्क्वायर। यहाँ से आप देखोगे ये दोनों कट हो जाएगा और ये भी क्या आ गया, के के इक्वल आ गया। हम इसे क्या करते हैं, इक्वेशन थर्ड मानते हैं। अब from equation from equation first and third से आप देख सकते हो कि क्या आने वाला है। फर्स्ट हमारा जो इक्वेशन था आप देख सकते हो यहाँ से कि फर्स्ट इक्वेशन जो हमारा था ये वाला पार्ट था, और जो सेकेंड इक्वेशन थर्ड इक्वेशन जो अभी हमने निकाले हैं वो हमारा ये क्या है, ये वाला। तो वहाँ से आपको क्या मिल जाएगा, A C upon P R, A C upon P R equal to A B upon P Q equal to B C upon R Q. ये तीनों किसके इक्वल आ गए हैं, के के इक्वल। तो हम यहाँ से लिख सकते हैं, तो हम क्या कर सकते हैं इसमें लिख सकते हैं कि जो ट्रायंगल हमारा दोनों है, triangle A B C congruent हो गया ट्रायंगल पी क्यू आर। तो हम लिख सकते हैं कि ट्रायंगल ए बी सी हमारा कंग्रुएंट हो गया ट्रायंगल पी क्यू आर के। हेंस यहाँ से जब कंग्रुएंट हो गया तो हम क्या लिख सकते हैं, सिमिलर हो गया है, तो यहाँ से हम मैं क्या लिख सकता हूँ कि angle B equal to angle Q proved. Now हमारा थर्ड टाइप्स भी है हमारे पास। थर्ड टाइप में हमारा जो क्वेश्चन है कुछ इस प्रकार से है, देख सकते हैं यहाँ एक ट्रायंगल दिया गया, राइट एंगल ट्रायंगल है, O P Q at P पे राइट एंगल है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, ड्रॉ कर लेते हैं एक ट्रायंगल।
नाम क्या है, ओ पी क्यू। तो ओ और पी पे हमारा राइट है तो पी यहाँ लिखेंगे, राइट एंगल ट्रायंगल यहाँ पे है ओ पी क्यू। हमने एक ट्रायंगल बना लिया और हमें गिवन क्या है कि O P equal to seven है, तो इसकी वैल्यू हमें पता है। और यहाँ पे क्या गिवन है कि O Q minus P Q equal to one centimetre, ये भी हमें गिवन है। तो सबसे पहले तो हम गिवन वाला पार्ट क्या करते हैं, लिख लेते हैं कि हमें क्या सब गिवन दिया हुआ है। गिवन में हमें दिया हुआ है ओ पी इक्वल टू क्या है, सेवन सेंटीमीटर, और O Q minus P Q की वैल्यू क्या दे रखा है, वन सेंटीमीटर। अगर आपको इस क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है आपको कि साइन क्यू और कॉस क्यू क्या होगा, तो आपको तो सारे इसको फाइंड करने के लिए आपको इस ट्रायंगल के सारे साइड की वैल्यू क्या होनी चाहिए पता होना चाहिए। तो अगर कुछ भी इस क्वेश्चन में आपको लगे कि कैसे ये आएगा तो क्या करने वाले हैं, यहाँ भी हम पाइथागोरस को क्या करेंगे, यूज करेंगे। अगर कुछ नहीं समझ आ रहा तो ऐसे क्वेश्चन में तो हम क्या करने वाले, पाइथागोरस लगाएंगे। इसको देख के ऐसा नहीं है कि क्या कर क्या करना होगा कैसे होगा, तो ये सब नहीं सोचना है कि आपको तीनों वैल्यू निकालने के लिए हमेशा से हम लोग यूज भी करते आ रहे हैं कि पाइथागोरस यूज करते हैं। तो पैथागोरस को क्या करेंगे, यूज करेंगे इसको। यहाँ से अगर पाइथागोरस यूज करना है तो एक की वैल्यू तो हमें पता है, दूसरा यहाँ से निकाल लेते हैं कि ओ क्यू क्या हो जाएगा यहाँ से वन प्लस पी क्यू। तो ओ क्यू की भी वैल्यू हमें पता चल गई है, ओ वन प्लस क्या है, पी क्यू है। तो हमें क्या करना है, पहले लिख लेते हैं फाइंड क्या करना है, टू फाइंड हमें क्या करना है, यहाँ से साइन क्यू की value, sine Q and cos Q. Now in triangle O P Q by Pythagoras theorem, theorem से हमें क्या पता चलता है कि जो ओ क्यू का जो स्क्वायर होगा किसके इक्वल होगा, ओ पी के स्क्वायर प्लस पी क्यू के स्क्वायर। यहाँ से हम वैल्यू को क्या करेंगे, पुट करेंगे। तो ओ क्यू का वैल्यू हमें क्या है, वन प्लस पी क्यू का स्क्वायर, ओ पी का वैल्यू सेवन का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर। यहाँ से ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाएंगे, क्या होता है, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू, ए की वैल्यू वन है और बी की वैल्यू पी क्यू है, तो यहाँ से आ जाएगा two P Q equal to यहाँ से आ जाएगा सेवन का square forty nine, P Q का स्क्वायर। यहाँ से पी क्यू पी क्यू हमारा क्या होगा, पी क्यू का स्क्वायर कैंसिल आउट हो जाएगा। यहाँ से हमें one plus two P Q equal to forty nine आ चुका है। यहाँ से टू पी क्यू अगर निकालेंगे तो क्या करने वाले हैं, इसको वन को उधर ले जाके क्या करेंगे, इक्वल को उस तरफ ले जाके क्या करने वाले हैं, माइनस करेंगे। Forty nine minus one, two P Q forty eight, यहाँ से पी क्यू की वैल्यू आपको मिल जाएगी। पी क्यू की वैल्यू कितनी आने वाली है, ट्वेंटी फोर। तो हमें पी क्यू की वैल्यू भी मिल चुकी है। यहाँ पे क्या करेंगे, पी क्यू का वैल्यू भी पुट कर देंगे तो हमें यहाँ से क्या होगा, ओ क्यू की वैल्यू मिल जाएगी। तो करते हैं यहाँ से put putting P Q equal to twenty four in equation first, we get, हमें क्या मिलेगा, O Q equal to one plus twenty four, O Q की वैल्यू मिलेगी ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ से इसकी वैल्यू भी आ गई ट्वेंटी फाइव। देन हमें क्या फाइंड करना था कि साइन क्यू क्या होता है और कॉस क्यू क्या होता है। तो क्यू हमारा यहाँ से एक्यूट एंगल वाला है, तो यहाँ से हम जानते हैं कि साइन क्यू क्या होगा, पी बाई एच होता है, और हमें पी की वैल्यू पता है सेवन और एच की वैल्यू क्या है twenty five. And and cos Q क्या आ जाएगा, बी बाई एच होता है, बी की वैल्यू है ट्वेंटी फोर और एच की वैल्यू है ट्वेंटी फाइव। आई होप मैंने जितने भी टाइप्स आपको समझाए हैं वो अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे। Thank you for watching.